नमस्कार, द कविता शो के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। साथियों, इस बार के शो की चर्चा मैं आपसे सवाल पूछते हुए शुरू करना चाहती हूँ। सवाल ये है कि उन्नाव की रेप पीड़िता के गवाहों को एक्सीडेंट के द्वारा मार दिया गया। रेप पीड़िता जिंदगी और मौत से कोमा में जूझ रही है, उसका वकील भी बुरी तरह से घायल है, वो भी अस्पताल में है। इस घटना से आपका खून नहीं खौलता है? उन्नाव का बीजेपी विधायक कुलदीप सिंह सेंगर सत्रह साल की लड़की के साथ में बलात्कार करता है और उसके बाद क्या-क्या होता है आगे पूरी घटना बताऊंगी। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस घटना में बीजेपी सरकार चुप क्यों है? प्रधानमंत्री से लेकर के सांसद, विधायक और इस समाज के बड़े-बड़े ठेकेदार और हाँ, हमारे लोकल के भाजपा के चमचे, इनके मुंह में पट्टी क्यों बंधी है? ये क्यों नहीं कुछ बोल रहे हैं? फेसबुक में कोई कमेंट, कोई पोस्ट आप लोगों की क्यों नहीं आ रही है? अरे अब आप लोग कौन से बिल में घुस गए हो? तो भाजपा विधायक की बेटी साक्षी मिश्रा जब भग करके एक दलित लड़के के साथ में अंतरजातीय शादी करती है, इस बात को लेकर के इतना बवंडर फैलाया गया, इस तरह से पोस्ट सोशल मीडिया पर आई, गालियां दी गई लड़कियों को, बेटियों को, साक्षी मिश्रा के आड़ में क्या-क्या नहीं सभी औरतों को बोला गया है। और अब जब एक विधायक इतनी घिनौनी हरकत कर रहा है, बलात्कार जैसे का केस फाइल है उस विधायक के ऊपर, और उसने उसके परिवार को तबाह कर दिया, लड़की के परिवार के लोगों को, गवाहों को मर्डर करवा दिया गया, तब आप लोगों की आवाज़ नहीं है, मुंह में पट्टी बांधे बैठे हो, एक भी पोस्ट नहीं आई है। मैं तो जिन लोगों को जानती हूँ, ये मेरी आवाज़ और गुस्सा और खून जो मेरा खौलता है, ये उनके लिए भी है। अब आपकी मर्दानगी कहाँ चली गई है? अरे भाजपा की सरकार, आपके राज्य में महिलाओं की इतनी बुरी दुर्दशा क्यों है?
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और योगी जी और अमित शाह जी और भाजपा की जितनी भी महिलाएं हैं, जो विधायक हैं, जो सांसद हैं, आप लोग आइए, बोलिए, जवाब दीजिए ना इन सब के बारे में। तो साथियों, उन्नाव रेप पीड़िता का मोटा मोटा मैं थोड़ी से जो जो घटना थी वो मैं बताना चाहूँगी। जून 2017 में भाजपा विधायक कुलदीप सिंह सेंगर उन्नाव की 17 साल की लड़की के साथ में बलात्कार करता है। जब लड़की का बाप लड़की को लेकर के थाना में एफआईआर कराने के लिए जाता है, न्याय की गुहार लगाने के लिए जाता है, तो यही गुंडा विधायक के परिवार वाले रेप पीड़िता के पिता को बुरी तरह से मारते हैं और उल्टा उसको जेल में डाल देते हैं, जहां पर पुलिस की कस्टडी में ही उसके पिता का की मौत हो जाती है या मर्डर किया जाता है, ये भी अभी पूरी तरह से जांच की रिपोर्ट अभी बाकी है। इसके बाद में जो रेप पीड़िता के चाचा हैं, दो चाचा जो केस के गवाहदार हैं, उसमें से एक चाचा का मर्डर भी, उनकी भी मौत हो गई या मर्डर करवा दिया गया, क्योंकि वो भी एक जांच का विषय है। जो तीसरे चाचा हैं उनके ऊपर आपराधिक कई धाराएं लगवा करके उसको जेल में बंद करवा दिया गया है, जो इस समय रायबरेली के जेल में बंद हैं वो। अब गवाह के रूप में बचती हैं रेप पीड़िता की चाची और चाची की बहन और खुद में वो लड़की। जो वकील हैं, जो इस केस के सारे गवाह, सबूत सब कुछ वकील के पास हैं। अब ये आ, अपने चाचा से मिलने रेप पीड़िता और उसकी चाची रविवार के दिन रायबरेली जाने के लिए तैयार होते हैं, जिसमें से चाची, चाची की बहन, रेप पीड़िता और वकील, ये लोग सब एक गाड़ी में वहाँ जाने के लिए तैयार होते हैं। रास्ते में ही ट्रक के द्वारा एक्सीडेंट करवा दिया जाता है, जिसमें से चाची और चाची की बहन दरे में ख़त्म हो जाती हैं, वकील और रेप पीड़िता बुरी तरह से घायल होते हैं। मोटा मोटा ये मामला है। अब इस मामले के बाद में जिस तरह की सोशल मीडिया में चर्चा हो रही, जिस तरह से ये केस राजनीति में बदल गया है, जो कमेंट आ रहे हैं, जो चर्चा हो रही है, वो रेप पीड़िता के बारे में नहीं है। वो चर्चा आ रही है कि जो ट्रक था, क्योंकि ट्रक में नंबर नहीं है, बिना नंबर का ट्रक है, जो उसमें जो गाड़ी का नंबर है उसमें ग्रीस पोती गई है। अब लड़की को छोड़ दिया, उसके हालात को, विधायक को छोड़ करके अब ट्रक पर चर्चा हो रही है। सब लोग बोल रहे हैं कि अरे वो तो सपा वालों का ट्रक है, तब पार्टी से जुड़ाव था, इस तरह के जो राजनैतिक चर्चा हो रही, जो पार्टियों की चर्चा हो रही, पता उसमें लोग क्या बोल, विधायक को अभी तक पार्टी से बर्खास्त क्यों नहीं किया गया, उसको हटाया क्यों नहीं गया? अरे यार, इतनी मामूली सी बात पर आप चर्चा कर रहे हो। लड़कियों का जब रेप होता है ना, उसके बाद में उनकी ज़िंदगी में, उनके स्वास्थ्य में, समाज में कितना बुरा असर पड़ता है, कितना बुरा प्रभाव पड़ता है, ये तुमको नहीं पता है। जिस तरह की इसको राजनीति में बदला जा रहा है। तो साथियों, हर खबर का वायरल मामला हो जाता है, लोग मज़ा लेते हैं, चक मज़ा चखते भी हैं। रेप पीड़िता कोमा में ज़िंदगी मौत से जूझ रही है, लेकिन 30 तारीख को ऐसी अफवाह उड़ा गई, सोशल मीडिया पर अचानक से पोस्ट आने लगी कि उन्नाव रेप पीड़िता अब हमारे बीच नहीं है, उनको मरा हुआ दिखा दिया गया। अरे भैया हरो, जरा से भी तो आप लोगों के अंदर दर्द पीड़ा होनी चाहिए। बगैर जाने समझे ऐसी खबरों की अफवाह काहे उड़ाते हो? क्या ये कोनो मज़ा लेने वाली बात है? एक लड़की अभी जिंदा है, सांसें गिन रही है और आप उसको मरा हुआ बता रहे हो। कितनी दरिंदगी भरी बात है, सोच है। अरे अपनी मानसिकता को बदलो, थोड़ी पलट करके देखो। आपके हमारे सबके घरों में बहन बेटियां हैं। ट्रक पर मैं फिर से बोलूँगी कि लोग ट्रक के ऊपर चर्चा करना शुरू कर दिए हैं। अब इस बात को भाजपा और सपा के बीच में खूब बहस हो रही है। अरे मैं कहती हूँ, ट्रक एक्सीडेंट किया है, मौत हुई है या करवाया गया है, हत्या करवाई गई है, अरे अपराध तो अपराध होता है ना। दोषी वो चाहे सपा का हो, चाहे बसपा का हो, चाहे भाजपा का हो, चाहे कांग्रेस का हो। आप कार्रवाई की बात क्यों नहीं कर रहे हैं? आप सजा की बात क्यों नहीं कर रहे हैं? बर्खास्त करना मेरे लिए मामूली बात है, छोटी बात है। आप उसको कार्रवाई की बात करिए, सजा दिलाने की बात करिए, उसको फांसी दिलाने की मांग करिए ना। और हाँ, मोदी जी, योगी जी, अमित शाह जी, अगर आपके बस में ये बात नहीं है तो आप बता दीजिए, आखिर आप इस विधायक को बचाना क्यों चाहते हो? ये बलात्कारी को क्यों इसको आप बचाना चाहते हो? क्यों चुप हो? और दूसरी बात, लोकसभा में पाँच सौ पैंतालीस में से अठहत्तर महिलाएं हैं। ये महिलाएं क्यों चुप बैठती हैं? ये काहे नहीं कुछ बोल रही हैं? अरे आप लोग भी आगे आइए ना, आप तो सत्ता में हो। अगर आप अठहत्तर लोग हंगामा मचा दोगी ना तो भी इस केस में कार्रवाई हो सकती है। आप काहे चुप बैठी हैं? दूसरी बात, सुषमा स्वराज जी, आपने पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को चूड़ी और सिंदूर भेजी थी ना, अरे अब कहाँ गई हैं आप? अब जा कर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, अमित शाह को और योगी जी को, जो तीन मुखिया बैठे हैं ना अपने देश में, इनको जाके सिंदूर दे के आओ, चूड़ी पहना के आओ, तो मैं जानूं। अरे तुम तो एक औरत हो ना, तुम तो आखिर दर्द समझो इस तरह की दुर्दशा जो हो रही है महिलाओं की, और जिस तरह के कमेंट हो रहे हैं सोशल मीडिया पर। इस मुद्दा को राजनीति मत बनाइए। और अब मोदी जी और योगी जी, अगर आपके बस में ये केस नहीं है, आप इस पर कार्रवाई करने के लायक नहीं हैं, तो आप इस विधायक को ना आम पब्लिक के बीच में छोड़ दो, हम महिलाओं के बीच में छोड़ दो। अरे हम इसको सज़ा देंगे और आपको दिखाएंगे कि सज़ा कैसे दी जाती है। रेप पीड़िता को जो सुरक्षा कर्मी मिले हैं, ये उस दिन रेप पीड़िता के साथ में क्यों नहीं गए हैं? ये सबसे बड़ा सवाल है। जब इस घटना के बाद में डीजीपी साहब का बयान आया, उनका जब वो मीडिया के सामने बयान दिए और उन्होंने ऐसे बयान दिया कि ये जो एक्सीडेंट हुआ है ना, इसमें जांच चल रही है। और उन्होंने कहा कि जिस ट्रक से एक्सीडेंट हुआ उसका नंबर नहीं है। और क्यों नहीं है नंबर? उन्होंने कहा कि जब हमारी बातचीत हुई है तो जो ट्रक का मालिक है उसने किस्त नहीं जमा किया है, इस वजह से वो नंबर प्लेट में उसका नंबर नहीं डाला गया है। अब ये बताएं डीजीपी साहब इतना आसानी से इतनी बड़ी घटना पर इस तरह से बयान दे रहे हैं। अब आपकी जो सड़क की जो व्यवस्था है, जो जो सड़क के कानून बनाए गए हैं, अब इस दौरान कहाँ चले गए? इसमें मेरे दो तीन सवाल हैं कि आ, मैं दो तीन महीने से लगातार देखी आ, कि मोटरसाइकिल में जो लोग हेलमेट नहीं लगाए हैं, जिनके पास में लाइसेंस नहीं है, उनको पुलिस किस तरह से प्रताड़ित करी है, कितना पैसा वसूला गया है हेलमेट ना लगाने की वजह। हालांकि ये सही नहीं है, बगैर हेलमेट के नहीं चलना चाहिए, ये रूल्स में है, ये कानून में है। लेकिन कानून में ये भी तो है कि बगैर नंबर का ट्रक धड़ल्ले से चल रहा है और वो रॉन्ग साइड में जा रहा है, अपने साइड में भी नहीं है, तब ये पुलिस कहाँ गई थी? इस पुलिस ने उस ट्रक को क्यों नहीं पकड़ा? क्यों उसकी छानबीन नहीं करी है? क्यों पूछताछ नहीं की गई है? क्यों धड़ल्ले से ट्रक चला गया और वो भी एक एक्सीडेंट, इतना बड़ा हादसा हो गया और आप इतना हल्के फुल्के तरीके से बयान दे रहे हैं।
ये जो तंत्र है, जो व्यवस्था है, इतने सारे सवाल खड़ा करता है। अरे ये सरकार को घुटन नहीं होती है। अब ये बताइए, क्या इन सुरक्षा कर्मियों की ज़िम्मेदारी नहीं बनती है? क्या ये कानून के दायरे में नहीं है कि जब रेप पीड़िता कई बार कोर्ट के सामने ये बोल चुकी है कि उसके जान को खतरा है, कहीं ना कहीं इस कांड में इन सुरक्षा कर्मियों का भी तो हाथ नहीं है। ये देखते हैं कि कैसे जांच होगी, कैसे खुलासा होगा। हालांकि सीबीआई की जांच होगी, ये बात सामने आ रही है, लेकिन आ, सवाल इसमें भी है क्योंकि भाजपा की ही सरकार है, भाजपा के ही अंडर में सब कुछ है। जांच होगी तो वो भी उसके अंडर में है, रिपोर्ट तो उनको पहले से देखने के लिए मिल जाएगी। पर देखते हैं कि होता क्या है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला है कि एक हफ्ते के अंदर पांचों जो केस हुए हैं उसकी फाइल मंगाया है और जांच करने के लिए आश्वासन दिया है। लेकिन अब पता नहीं है कि आगे क्या होने वाला है। तब तक में रेप पीड़िता बचती है, वकील बचता है, क्योंकि अभी जो दो लोग बचे हैं गवाहदारी में, उनका क्या होता है ये तो शायद आने वाला वक्त ही बताएगा। क्योंकि जिस तरह से फिल्म की तरह ये केस चल रहा है कि जिस तरह से फिल्मों में घटनाएं शुरू में दिखा दी जाती हैं, एक बाहुबली का, एक दबंग का वर्चस्व होता है, घटनाएं कर दी जाती है, फिर कोर्ट में केस चलता है, गवाहों को ख़त्म कर दिया जाता है और लास्ट में बहुत प्लेन तरीके से उस केस को ख़त्म किया जाता है और बताया जाता है। तो बहुत दुख की बात है। अब देख पता नहीं कि क्या होगा। हालांकि कई जगह से लोग आंदोलन कर रहे हैं लोकल स्तर पर, दिल्ली में, और लोग न्याय की गुहार लगा रहे हैं। अब देखना है कि इसमें आखिरकार ये भाजपा की सरकार क्या करती है। एक तरफ हमारे मोदी जी बोले भारत बदल रहा है, डिजिटल इंडिया हो रही है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। अब कहाँ से विश्वास रह जाएगा, कहाँ से आप सबका मतलब क्या है? क्या सबके साथ में महिलाएं, लड़कियां नहीं आती हैं? विश्वास कौन करेगा तुम्हारा? जिस तरह से दुर्दशा हम महिलाओं की, लड़कियों की हो रही है, ये नौटंकी अब बंद कर दो। ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को ना, इसको कचड़ा में डाल दो, टट्टी घर में डाल दो, ये हमारे किसी काम का नहीं है। हम बहुत पीड़ित हो चुके हैं, बहुत परेशान हो गए हैं, हमारा खून खौल रहा है।
तो साथियों, आप ज़रूर से अपने विचार कमेंट शेयर करिए। कमेंट बॉक्स में जा कर के आप बताइए, मैं सबके सवालों के जवाब दूंगी। अगली बार एडिटर देगी जवाब वाले शो में मैं आपके एक एक सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हूं। तो साथियों, ये वाला शो आपको कैसे लगा, आप ज़रूर से अपने विचार और कमेंट मुझे लिख कर के भेजते रहिए। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मेरा हर नया शो आप तक पहुंचता रहे। आ, और आप अपने इलाके के मुद्दे ज़रूर से शेयर करिए। आप मेरे शो को khabar lahariya dot O R G, ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यूट्यूब चैनल में, फेसबुक में और व्हाट्सएप ग्रुपों में आप मेरे शो को देख सकते हैं। और अपने इलाके के मुद्दे आप ज़रूर से शेयर करिए ताकि मैं उस पर भी चर्चा कर सकूं। तो अगले शो में फिर मिलते हैं करारी बातों के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।
हम हैं देश के एकमात्र ग्रामीण नारीवादी न्यूज़ चैनल। हमारा समर्थन करें, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, खबरें लाइक करें और वेबसाइट पर सदस्य बनें।